Wonderslate यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अधिक अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का क्विज विषय है सत्ता की साझेदारी। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित में से कौन सी शक्ति के क्षैतिज बंटवारे का एक उदाहरण है? ऑप्शन ए, विभिन्न राज्यों के बीच पावर शेयरिंग। ऑप्शन बी, सरकार के विभिन्न अंगों के बीच पावर शेयरिंग। ऑप्शन सी, सरकार के विभिन्न स्तरों के बीच पावर शेयरिंग। ऑप्शन डी, विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच सत्ता का बंटवारा। सही जवाब है ऑप्शन बी, सरकार के विभिन्न अंगों के बीच पावर शेयरिंग। सरकार के विभिन्न अंगों जैसे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्ति साझा की जाती है। इस प्रकार के वितरण को शक्ति का क्षैतिज वितरण कहा जा सकता है। इस प्रकार की शक्ति साझाकरण से सरकार के विभिन्न अंगों को एक ही स्तर पर विभिन्न शक्तियों का उपयोग करने की अनुमति मिलती है। क्वेश्चन नंबर टू, श्रीलंका में अधिनायकवाद का परिणाम क्या था? ऑप्शन ए, विभिन्न सामुदायिक समूहों के बीच झड़पें हुईं। ऑप्शन बी, विभिन्न सामाजिक समूहों में सम्मान का गठन हुआ। ऑप्शन सी, विभिन्न सामाजिक समूहों द्वारा विभिन्न सरकारों का गठन किया गया। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन ए, विभिन्न सामुदायिक समूहों के बीच झड़पें हुईं। श्रीलंका में प्रमुखतावाद तमिल लोगों के दमन का कारण बना। सिंहल लोगों का सभी क्षेत्रों में बहुत वर्चस्व था, इसलिए तमिल लोगों ने इस मुद्दे पर विरोध करना शुरू कर दिया। उन्होंने अपने अधिकारों के लिए लड़ने के लिए कई संगठनों का गठन किया। वे एक अलग देश की मांग करने लगे। इसने गृह युद्ध को जन्म दिया। क्वेश्चन नंबर थ्री, सत्ता के बंटवारे के सवाल से श्रीलंका के नेता कैसे निपटे? ऑप्शन ए, सरकार ने श्रीलंका में तमिल वर्चस्व स्थापित करने के लिए कई प्रमुख उपायों को अपनाया। ऑप्शन बी, सरकार ने श्रीलंका में सिंहल वर्चस्व स्थापित करने के लिए कई प्रमुख उपायों को अपनाया। ऑप्शन सी, सरकार ने सत्ता में हिस्सेदारी में समानता को अपनाया। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन बी, सरकार ने श्रीलंका में सिंहल वर्चस्व स्थापित करने के लिए कई प्रमुख उपायों को अपनाया। बेल्जियम में नेताओं ने महसूस किया कि विभिन्न समुदायों और क्षेत्रों की भावनाओं और हितों का सम्मान करने से ही देश की एकता संभव है। इस तरह की प्रतीति से सत्ता साझा करने के लिए पारस्परिक रूप से स्वीकार्य व्यवस्था हुई। इसके विपरीत श्रीलंका दर्शाता है कि यदि बहुसंख्यक समुदाय दूसरों पर अपना प्रभुत्व जमाना चाहता है और सत्ता साझा करने से इनकार करता है, तो यह देश की एकता को कमजोर कर सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर, बेल्जियम में सामुदायिक सरकार की क्या भूमिका है? ऑप्शन ए, यह संबंधित भाषा समुदाय द्वारा चुनी गई सरकार है। ऑप्शन बी, इस सरकार के पास सांस्कृतिक, शैक्षिक और भाषा संबंधी मुद्दों के बारे में शक्ति है। ऑप्शन सी, अ और बी दोनों। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन सी, अ और बी दोनों। सामुदायिक सरकार का चुनाव एक भाषा समुदाय डच, फ्रेंच और जर्मन भाषी लोगों द्वारा किया जाता है, चाहे वे कहीं भी रहें। इस सरकार के पास संस्कृति, शिक्षा और भाषा के मुद्दों से संबंधित शक्ति है। इस तरह की सरकार ने दो प्रमुख समुदायों के बीच नागरिक संघर्ष से बचने में मदद की। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा बेल्जियम मॉडल का एक तत्व है? ऑप्शन ए, केंद्र सरकार में डच और फ्रांसीसी बोलने वाले मंत्रियों की समान संख्या। कोई भी एक समुदाय स्वयं निर्णय नहीं ले सकता। ऑप्शन बी, केंद्र सरकार से राज्य सरकार को सत्ता का हस्तांतरण। ऑप्शन सी, ब्रुसेल सरकार का दोनों समुदायों के लिए समान प्रतिनिधित्व है। ऑप्शन डी, ये सभी। सही जवाब है ऑप्शन डी, ये सभी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, श्रीलंका में जनसंख्या का वितरण कैसे होता है? ऑप्शन ए, 18% सिंहली भाषी हैं, 74% तमिल भाषी हैं जिनमें से 50% श्रीलंकाई तमिल हैं और 24% भारतीय तमिल हैं। ऑप्शन बी, 74% सिंहली भाषी हैं, 18% तमिल भाषी हैं जिनमें से 13% श्रीलंकाई तमिल हैं और 5% भारतीय तमिल हैं। ऑप्शन सी, 64% सिंहली भाषी हैं, 28% तमिल भाषी हैं जिनमें से 23% श्रीलंकाई तमिल हैं और 5% भारतीय तमिल हैं। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन बी, 74% सिंहली भाषी हैं, 18% तमिल भाषी हैं जिनमें से 13% श्रीलंकाई तमिल हैं और 5% भारतीय तमिल हैं। 2001 में किए गए जनगणना में केवल 18 जिलों को शामिल किया गया था। दिखाए गए जिला प्रतिशत 2001 की जनगणना से हैं, सिवाय इसके की संख्याएं इटालिक हैं, जो 1981 की जनगणना से हैं। जनसंख्या आंदोलन 1981 के बाद हुआ है और 2011 के जनगणना तक 2001 की जनगणना में शामिल जिलों के लिए सटीक आंकड़े मौजूद नहीं थे। क्वेश्चन नंबर सेवन, बेल्जियम में जनसंख्या का वितरण कैसे होता है? ऑप्शन ए, 59% फ्लेमिश क्षेत्र में रहते हैं और डच बोलते हैं, 40% लोग वालोनिया क्षेत्र में रहते हैं और फ्रेंच भाषा बोलते हैं, शेष 1% लोग जर्मन बोलते हैं। ऑप्शन बी, 40 परसेंट फ्लेमिश क्षेत्र में रहते हैं और डच बोलते हैं। 59 परसेंट लोग वालोनिया क्षेत्र में रहते हैं और फ्रेंच भाषा बोलते हैं। शेष 1 परसेंट लोग जर्मन बोलते हैं। ऑप्शन सी, फ्लेमिश क्षेत्र में 50 परसेंट लोग रहते हैं और डच बोलते हैं। 49 परसेंट लोग वालोनिया क्षेत्र में रहते हैं और फ्रेंच भाषा बोलते हैं। शेष 1 परसेंट लोग जर्मन बोलते हैं। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन ए, 59 परसेंट फ्लेमिश क्षेत्र में रहते हैं और डच बोलते हैं। 40 परसेंट लोग वालोनिया क्षेत्र में रहते हैं और फ्रेंच भाषा बोलते हैं। शेष 1 परसेंट लोग जर्मन बोलते हैं। किंगडम ऑफ बेल्जियम उत्तर पश्चिमी यूरोप में एक देश है। यह यूरोपीय संघ का संस्थापक सदस्य है और उसके मुख्यालय का मेजबान है, साथ ही अन्य प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का, जिसमें नेटो भी शामिल है। 10.7 मिलियन की जनसंख्या वाले बेल्जियम का क्षेत्रफल है। जर्मनिक और लैटिन यूरोप के मध्य अपनी सांस्कृतिक सीमा को विस्तृत किए हुए बेल्जियम दो मुख्य भाषाई समूहों, फ्लेमिश और फ्रेंच भाषी, मुख्यतः वॉलून सहित जर्मन भाषियों के एक छोटे समूह का आवास है। बेल्जियम के दो सबसे बड़े क्षेत्र हैं, उत्तर में 59% जनसंख्या सहित फ्लांडर्स का डच भाषी क्षेत्र और वालोनिया का फ्रेंच भाषी दक्षिणी क्षेत्र, जहां 31% लोग बसे हैं। ब्रुसेल्स राजधानी क्षेत्र, जो आधिकारिक तौर पर द्विभाषी है, मुख्यतः फ्लेमिश क्षेत्र के अंतर्गत एक फ्रेंच भाषी एनक्लेव है और यहाँ 10% जनसंख्या बसी है। क्वेश्चन नंबर एट, लोकतांत्रिक देशों में सत्ता को कैसे साझा किया जाना चाहिए? ऑप्शन ए, सत्ता केंद्र सरकार को ही देनी चाहिए। ऑप्शन बी, सत्ता को विधायिका, कार्यकारी निकाय और न्यायपालिका के बीच साझा किया जाना चाहिए। ऑप्शन सी, शक्ति को सैन्य और केंद्र सरकार के बीच साझा किया जाना चाहिए। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन बी, सत्ता को विधायिका, कार्यकारी निकाय और न्यायपालिका के बीच साझा किया जाना चाहिए। सरकार के विभिन्न अंगों जैसे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्ति साझा की जाती है। इसे शक्ति के क्षैतिज वितरण के रूप में भी कहा जाता है क्योंकि यह सरकार के विभिन्न अंगों को एक ही स्तर पर विभिन्न शक्तियों का उपयोग करने की अनुमति देता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, अलग-अलग सामाजिक समूहों के बीच शक्ति साझा करने की आवश्यकता क्यों है? ऑप्शन ए, अल्पसंख्यकों को साम्यवाद देने के लिए सत्ता में उचित हिस्सेदारी। ऑप्शन बी, राष्ट्र में एकता बनाए रखने के लिए। ऑप्शन सी, राष्ट्र में संघर्ष से बचने के लिए। ऑप्शन डी, ये सभी। सही जवाब है।
ऑप्शन डी, ये सभी। शक्ति साझाकरण की घटनाओं के तहत शक्तियों को विभिन्न सामाजिक समूहों, धार्मिक और भाषाई समूहों या अन्य कमजोर वर्गों और महिलाओं के बीच साझा किया जाता है। इस प्रकार की शक्ति साझाकरण उनकी स्थिति को ऊपर उठाने के लिए विभिन्न सामाजिक समूहों को सरकार और प्रशासन में आवास देने का संकेत देता है। विधानसभाओं और हमारे देश की संसद में आरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों के माध्यम से अल्पसंख्यकों को अच्छी तरह से समायोजित किया जाता है। सीटों के आरक्षण के माध्यम से महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी भी सुनिश्चित की जाती है। सामाजिक समूहों के बीच शक्ति साझाकरण कारणों के विवेकपूर्ण सेट का एक उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर टेन, शक्ति बंटवारे की आवश्यकता क्यों है? ऑप्शन ए, यह सामाजिक समूहों के बीच संघर्ष की संभावना को कम करने में मदद करता है। ऑप्शन बी, यह राजनीतिक स्थिरता सुनिश्चित करता है। ऑप्शन सी, अ और बी दोनों। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन सी, अ और बी दोनों। लोकतंत्र में शक्ति साझाकरण की आवश्यकता है क्योंकि यह सामाजिक समूहों के बीच संघर्ष की संभावना को कम करने में मदद करता है। चूंकि सामाजिक संघर्ष अक्सर हिंसा और राजनीतिक अस्थिरता की ओर जाता है, इसलिए राजनीतिक व्यवस्था की स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए शक्ति साझाकरण एक अच्छा तरीका है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, बिजली के क्षैतिज वितरण का क्या फायदा है? ऑप्शन ए, प्रत्येक सरकार अलग से काम करती है और ये कभी दूसरे के कामकाज की जांच नहीं करती हैं। ऑप्शन बी, कोई भी सरकारी निकाय असीमित शक्ति का प्रयोग नहीं करता है और प्रत्येक अंग दूसरों की जांच करता है। ऑप्शन सी, समाज में प्रत्येक समुदाय बढ़ता है। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन बी, कोई भी सरकारी निकाय असीमित शक्ति का प्रयोग नहीं करता है और प्रत्येक अंग दूसरों की जांच करता है। यह सरकार के विभिन्न अंगों को एक ही स्तर पर विभिन्न शक्तियों का प्रयोग करने की अनुमति देता है। यह सुनिश्चित करता है कि कोई भी अंग असीमित शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता है। प्रत्येक अंग दूसरे की जांच करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बेल्जियम के नेताओं ने कितनी बार अपने संविधान में संशोधन किया? Option A two, option B three, option C four, option D six. सही जवाब है ऑप्शन सी फोर। बेल्जियम के नेताओं ने चार बार अपने संविधान में संशोधन किया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक विश्वास है कि बहुसंख्यक समुदाय को किसी भी देश पर उस तरह से शासन करने में सक्षम होना चाहिए जो वह चाहता है। ऑप्शन ए सामुदायिक सरकार, ऑप्शन बी संघीय सरकार, ऑप्शन सी बहुसंख्यकों, ऑप्शन डी प्रूडेंशियल। सही जवाब है ऑप्शन सी, बहुसंख्यकों। अधिनायकवाद एक विश्वास है कि बहुसंख्यक समुदाय को किसी भी देश में उस तरह से शासन करने में सक्षम होना चाहिए जो वह चाहता है, अल्पसंख्यक की इच्छाओं और आवश्यकताओं की अवहेलना करके। क्वेश्चन नंबर 14। निम्नलिखित में से कौन शक्तियों के संघीय विभाजन के पहलुओं में से एक नहीं है? ऑप्शन ए, केंद्रीय, प्रांतीय और स्थानीय सरकारों के बीच शक्तियों को साझा करना। ऑप्शन बी, सरकारों के उच्च और निचले स्तरों को शामिल करने वाली विभाजन शक्तियां। ऑप्शन सी, संविधान स्पष्ट रूप से सरकार के विभिन्न स्तरों की शक्तियों को कम करता है। ऑप्शन डी, शक्तियों का कोई ऊर्ध्वाधर विभाजन नहीं है। सही जवाब है ऑप्शन डी, शक्तियों का कोई ऊर्ध्वाधर विभाजन नहीं है। शक्तियों के संघीय विभाजन के पहलू केंद्रीय, प्रांतीय और स्थानीय सरकारों के बीच शक्तियों का बंटवारा कर रहे हैं। सरकार के उच्च और निम्न स्तर को शामिल करने वाली शक्तियों का विभाजन। क्वेश्चन नंबर 15। निम्नलिखित में से कौन सरकारी शक्तियों के तीन अंगों में से एक साझा नहीं है? ऑप्शन ए, विधान सभा। ऑप्शन बी, नौकरशाही। ऑप्शन सी, कार्यपालक। ऑप्शन डी, न्यायतंत्र। सही जवाब है ऑप्शन बी, नौकरशाही। सरकार के विभिन्न अंगों जैसे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्ति साझा की जाती है। क्वेश्चन नंबर 16। 1956 में पारित एक अधिनियम द्वारा किस भाषा को श्रीलंका की एकमात्र आधिकारिक भाषा घोषित किया गया था? Option A, Tamil. Option B, Sinhali. Option C, Hindi. Option D, अंग्रेजी। सही जवाब है ऑप्शन बी, सिंहली। 1956 में सिंहल को एकमात्र आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता देने के लिए एक अधिनियम पारित किया गया था। इस प्रकार तमिल की अवहेलना की गई। क्वेश्चन नंबर 17। डच भाषी और फ्रांसीसी भाषी समुदायों के बीच तनाव के कारण क्या हुआ? ऑप्शन ए, दोनों समुदायों ने विशेष शक्तियों की मांग की। ऑप्शन बी, दोनों समुदायों ने विशेष शक्तियों की मांग की। ऑप्शन सी, न्यूनतम डच भाषी समुदाय बहुसंख्यक फ्रांसीसी भाषी समुदाय से अधिक समृद्ध और शक्तिशाली था। ऑप्शन डी, सामाजिक आर्थिक सीढ़ी में दोनों समुदाय समान थे और यह फ्रांसीसी भाषी समुदाय द्वारा नाराज था। सही जवाब है।
ऑप्शन बी, दोनों समुदायों ने विशेष शक्तियों की मांग की। बेल्जियम में 1950 और 1960 के दशक के दौरान अल्पसंख्यक फ्रांसीसी भाषी समुदाय बहुसंख्यक डच भाषी समुदाय की तुलना में अधिक समृद्ध और शक्तिशाली था। क्वेश्चन नंबर 18। निम्नलिखित में से कौन श्रीलंकाई तमिलों की प्रारंभिक मांगों में से एक नहीं था? ऑप्शन ए, एक आधिकारिक भाषा के रूप में तमिल की मान्यता। ऑप्शन बी, क्षेत्रीय स्वायत्तता। ऑप्शन सी, नौकरियों और शिक्षा हासिल करने में अवसर की समानता। ऑप्शन डी, एक स्वतंत्र तमिल राज्य का निर्माण। सही जवाब है ऑप्शन डी, एक स्वतंत्र तमिल राज्य का निर्माण। 1980 के दशक तक कई राजनीतिक संगठनों का गठन श्रीलंका के उत्तरी और पूर्वी हिस्सों में एक स्वतंत्र तमिल राज्य की मांग कर रहा था। क्वेश्चन नंबर 19। ब्रसेल्स के 80% लोगों द्वारा कौन सी भाषा बोली जाती है? Option A French, option B Dutch, option C German, option D Latin. सही जवाब है ऑप्शन ए फ्रेंच। राजधानी ब्रसेल्स में 80% लोग फ्रेंच बोलते हैं जबकि 20% डच भाषी हैं। क्वेश्चन नंबर 20। बेल्जियम के अधिकांश लोगों द्वारा कौन सी भाषा बोली जाती है? Option A German, option B French, option C Dutch, option D अंग्रेजी। सही जवाब है ऑप्शन सी डच। बेल्जियम की कुल आबादी 59% फ्लेमिश क्षेत्र में रहती है और डच भाषा बोलती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। यदि आप इस क्विज का अभ्यास करना चाहते हैं तो अब नीचे दिए गए विवरण में लिंक पर Wonderslate एप्लीकेशन डाउनलोड करें। यदि आपके पास हमारे लिए कोई सुझाव है तो कमेंट करें। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आया है और इसे अधिक देखना चाहते हैं तो अंगूठे को हिट करें और भविष्य के वीडियो के अधिक अपडेट प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें।